हेलो सभी को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। आई होप सारे अच्छे होंगे। तो हरियाणा सिविल सर्विस के ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। तो सर अब वेट वेट किस बात का, इंतज़ार किस बात का? तो download study mantra education, description में आपका लिंक दिया गया है। और फिर जब रिजल्ट आएगा तब पूछोगे सर आप रिजल्ट क्यों अपलोड करते हो? तो करेंगे भाई, कोर्स तो और भी बेचते हैं, उनसे रिजल्ट अपलोड करवा लिया करो। हम्म? आइए जानते हैं हरियाणा सिविल सर्विस के बारे में। 95 प्लस वैकेंसी है, बीस तीस बढ़ेंगी, डैम श्योर है, ठीक है। पर में क्या आता है क्या नहीं आता वो सारी चीज़ें को डिस्कस करेंगे। हमारी इस टीम को लीड कर रहे हैं दो बार आईएएस इंटरव्यू फेस सहेंद्र लाकड़ा सर, ठीक है। You can search Sahendra Lakra sir from Delhi, IIT Delhi से एमटेक हैं, केमिस्ट्री में नेट है, फिजिक्स में नेट है और यूपीएससी में जो साइकोलॉजी से दो बार इंटरव्यू फेस हैं। तो ऑब्वियसली बात है सर की जीएस पे बहुत अच्छी तकड़ी पकड़ है, क्योंकि जब हम केमिस्ट्री का नेट की तैयारी करते थे 2013 में तो सर जीएस का इतना एलिबरेट करके बता देते केमिस्ट्री के क्लास में ही। तो गुरुजी हैं वही संभालेंगे इस बैच को, सहेंद्र लाकड़ा सर। आप इस फीस को ज्वाइन कर सकते इस बैच को ट्रिपल सिक्स डबल नाइन में, ठीक है। एक तारीख से इसकी फीस होगी टेन थाउजेंड, वन ईयर की वैलिडिटी है। जितने भी पुराने बच्चे हैं वो बैच परचेज ना करें, आपके उसी पुराने बैच में भी क्लास दी जाएगी। हमें दोबारा बैच बैच बेचने की आदत नहीं है। चाहे आपने 2021 में बैच लिया हो, चाहे 2022 में लिया हो, आपको अपनी वैलिडिटी वैसे ही रिन्यू कर दी जाएगी। और आपको ये शुरुआत से एक तारीख से जब इसकी क्लासेस शुरू होंगी एक मार्च 2023 से, तो प्रॉपर जो नया बैच है उसी के साथ आपको प्रॉपर क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। तो घबराने की जरूरत नहीं, कहीं दोबारा खरीद लो, ठीक है ना। वो हराम की कमाई हमारे लिए हो जाएगी, हमें नहीं चाहिए वो आपका पैसा। रही बात क्या है सर इसमें, जीएस रहेगा परी में, जीएस में देखेंगे क्या रहेगा, और सी सेट रहेगा, सिविल सर्विस एप्टीट्यूड टेस्ट रहेगा, ठीक है। इस जीएस के पोर्शन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो मैं और दीपक सर करवाएंगे। रही ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी की, वो सहेंद्र लाकड़ा सर और जो दूसरे टीचर हैं वो करवाएंगे। क्योंकि पिछली बात है कि अच्छी लेवल की जीएस आएगी, जिसमें हिस्ट्री की पिछली बार 25 क्वेश्चन थे, इकोनॉमिक्स के जो सर्वे हैं उन वहां से बहुत बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, पॉलिटी के आर्टिकल्स में से क्वेश्चन पूछता है वो हर बार, ठीक है। हिस्ट्री ज्यादा पूछी गई थी, और ये वहां इसके भरोसे मत जाइयो कि वहां कुछ ज्यादा ही आएगा। तीन क्वेश्चन आते हैं हर बार, ठीक है ना, तीन से चार क्वेश्चन। हो सकता है <clears throat> पिछली बार दबाव बना था सरकार पर, क्योंकि किसी भी स्टेट पीसीएस में स्टेट जीके पूछने का पूरा का पूरा हक होता है और बच्चों का अधिकार होता है कि आप स्टेट की जीके पूछिए, क्योंकि जो बाहर का कोई भी बच्चा, जैसे कोई राजस्थान का बच्चा अगर इसमें इंक्लूड होता है, इनको फॉर्म डालता है, तो वो कंपटीशन में ही आ गया। जैसे आप राजस्थान का आर आर एस दोगे तो आप पाओगे कि वहां तीस से पैंतीस राजस्थान जीके है, और हम जब आर एस देते हैं तो वहां हमें कुछ नहीं आता उनकी राजस्थान जीके में से, पांच सात क्वेश्चन आते हैं। तो फाइट कौन करेगा? जो राजस्थान का।
परमानेंट मेंबर है, राजस्थान के बारे में सारी इंफॉर्मेशन रखता है, ठीक है। तो आज से ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो गए हैं, यू कैन अप्लाई। आप सिंपल ग्रेजुएशन होनी चाहिए, बीए, बीएससी, बीटीएम, बीबीए कुछ भी होना चाहिए, वो होना चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। परी में आपकी ये जीएस आएगी और C SAT civil service aptitude test में 100 क्वेश्चन आएंगे। ये सारा दोनों ये क्वालिफाई नेचर्स का है। परी में क्या मेंस में क्या क्या सारी चीजें आएंगी, एक वीडियो बनाऊंगा कौन कौन सी बुक्स हम पढ़ सकते हैं, बट ये दिमाग में सेट कर लेना कि हम कर सकते हैं। देखो टीचर सर हमें ब्लेम क्यों कि भाई आप क्यों नहीं निकालते सर, हम पढ़ाते पढ़ाते हम सारा दिन, अब जैसे मैं किसी बैच में साइंस पढ़ाता हूँ तो अगले बैच में कोई haryana gk चल रही है, तो हमें तो खुद इतना टाइम ही मिल पाता कि हम उसको सारे किस ज्योग्राफी भी पढ़ लें, हिस्ट्री भी पढ़ लें, पॉलिटी भी पढ़ लें, तो होने होता ही नहीं, ठीक है। और हम तो भाई सच बोलते हैं, किसी की यूं नहीं कि हमारे 35 सिलेक्शन हो गए, हमारे कई यूट्यूबर तो बोले कि हमारा 40 सिलेक्शन हो गए, हमारे 50 सिलेक्शन हो गए, तो हमारा ज़मीर जिंदा, हमारा कोई सिलेक्शन नहीं हुआ था पिछली बार, ठीक है। 6 ने सीटी मेंस लिखा और 2 इंटरव्यू तक पहुंचे, यही हमारी उपलब्धि थी पिछले बैच की। लेकिन अब की बार पूरी जी जान लगा देंगे, पूरी मेहनत करेंगे, क्योंकि मेहनती टीम हमारी वैसे ही जानी जाती है। हम लिखते हैं कि 10 सिलेक्शन है, जाता क्या है, लेकिन ज़मीर जिंदा है, कैसे बोल दें कि 10 सिलेक्शन हो गए, पूछने वाला तो कोई है नहीं। जैसे एक ने लिखा 44 सिलेक्शन, एक ने 30 सिलेक्शन, एक ने 50, मैं टोटल पोस्ट तो गिन लो सारे। और जिनसे बात हुई, जिससे कोई भी बहन हुई, 2-3 से हुई जो सिलेक्टेड है, 2-3 भाई हैं जो सिलेक्ट हुए, all these candidates related to UPSC, वो सारे यूपीएससी के कैंडिडेट थे, उन्होंने हरियाणा से कोई कोचिंग नहीं ले रखी थी, ठीक है। अगर और ये एक लंबा प्रोसेस है, मैं पहले ही बता देता हूँ आपको, कहीं सोचो कि पहले ही बैच में हम hcs निकाल लेंगे, बैच परचेज करोगे थोड़ी सी पकड़ बनेगी, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं वो लग भी जाते हैं। लेकिन इससे ये होगा कि आपके जीएस पे इतनी पकड़ बन जाएगी, आप आने वाले 1-2 साल में निकाल लोगे, बेस बन जाएगा आपका बहुत स्ट्रॉन्ग कि जीएस के आप मास्टर ही बन जाओगे, ठीक है। तो झूठे सपने ना दिखाते हो कि मैं आपको डीएसपी बना दूंगा, मैं आपको ये बना दूंगा, डीएसपी की तो पोस्ट ही नहीं है, ठीक है, होगी भी तो 1-2 होगी। और उसके लिए बहुत जबरदस्त जो यूपीएससी इंटरव्यू फेस है वो पहुंचते हैं भाई वहां तक तो, ठीक है। तो इतनी नॉमिनल फीस में हम ट्राई करेंगे, मिलके मेहनत करेंगे, झूठे सपने नहीं दिखाऊंगा कि ये कर देंगे वो कर देंगे हम ये कर देंगे। टीम बेहतर होगी, बेहतर पढ़ाएंगे, बेहतर कंटेंट होगा, मेंस की तैयारी भी साथ लेके चलेंगे, ठीक है। जहां जहां से हम टेस्ट सीरीज लेंगे वो आपको प्रोवाइड करवाते जाएंगे टेस्ट सीरीज भी, लेकिन ये परी का बैच है सिर्फ, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो, सिक्स डबल ट्रिपल नाइन में इसकी फीस है और 1 मार्च से इसकी फीस होगी 10,000 और 1 तारीख से ये बैच शुरू है, आज ही इनरोल कर सकते हो। कोई hcs के बारे में कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट डाल सकते हो।
आइए मिलके मेहनत करते हैं और जो बड़े सपने होते हैं उनके लिए बड़ा टाइम चाहिए, बड़ी मेहनत चाहिए, बड़ा डेडिकेशन चाहिए। बहुत ही समर्पित भाव से एक लंबा टर्म हो जाती है, ठीक है। कोई बच्चा आज ग्रेजुएशन है और वो सोचे कि मैं study mantra पे बैच लेके HCS बन जाऊं, तो पहले ही मैं मनोबल नहीं तोड़ रहा, मैं आपको आईना दिखा रहा हूँ। एक लंबे संघर्ष की कहानी होती है, ये जो पीसीएस होता है, ये यूपीएससी होता है, और उस संघर्ष में पेशेंस भी रखना जरूरी होता है। उस संघर्ष की कहानी में अपने आप को डेडिकेट भी करना पड़ता है। ये नहीं कि मेरे बाबू ने खाना खाया और मैं HCS की भी तैयारी करूँ, नहीं, आपको HCS ही HCS सिर्फ और HCS. लव यू सभी को, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।